नमस्कार, सलाम, मेरा नाम है निशांत। आज फिर आपके सामने लेकर आए एक न्यू वीडियो। आज की वीडियो में क्या है खास? आज की वीडियो में हम आपको कोरलड्रॉ में चैप्टर 33 बताएंगे, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए सीखते हैं कोरलड्रॉ का चैप्टर 33। चैप्टर 33 स्टार्ट करने से पहले मैंने लास्ट वीडियो में चैप्टर 32 बताया था। आपको ऊपर में एक लिंक दिख रहा होगा, आप उससे क्लिक करके सीख सकते हैं कोरलड्रॉ में चैप्टर 32। लास्ट वीडियो में मैंने इंसर्ट में वैलिडेट बारकोड के बारे में बताया था, उसका क्या यूज़ करते हैं। आज हम सीखेंगे ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट का हम क्या यूज़ करते हैं। हम ऑब्जेक्ट में इंसर्ट और ऑब्जेक्ट को जैसे ही क्लिक करेंगे, हमारा एक छोटा सा पैनल ओपन होगा यहाँ पे, और इसमें आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, एक क्रिएट न्यू और एक क्रिएट फ्रॉम फाइल। ये दो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। इस दोनों का क्या यूज़ है वो हम आपको वन बाय वन बताते हैं। क्रिएट न्यू पे आप जैसे क्लिक करें, यहाँ पे आपको ढेरों सारे सॉफ्टवेयर आपको दिख रहे होंगे। इसका ये मतलब है कि इन इन सॉफ्टवेयर में आप जो भी काम करेंगे उसका लिंक बन जाएगा। बेसिकली क्या है कि ऑब्जेक्ट का यूज़ हम लिंक बनाने के लिए करते हैं। जब हम किसी दूसरे सॉफ्टवेयर में कोई भी काम करते हैं, कोई भी डिज़ाइन क्रिएट करते हैं, तो ऑटोमेटिक वो कोरलड्रॉ में आ जाता है अगर हम ये ऑब्जेक्ट के थ्रू करते हैं तो। एक चीज़ और ध्यान रखने की ज़रूरत है कि आपका जो कोरल वर्जन है, अगर आपका कोरल 22 या 21 है तो आपका फोटोशॉप इलस्ट्रेटर 21 या 22 होना चाहिए या उससे लोअर होना चाहिए, अपर वर्जन नहीं होना चाहिए। अगर आपका कोरलड्रॉ 21 है और आपका फोटोशॉप इलस्ट्रेटर 22 है तो वो आपका काम नहीं करेगा। तो सेम प्रॉब्लम मेरे सॉफ्टवेयर में भी है, क्योंकि मेरा जो फोटोशॉप इलस्ट्रेटर है वो हमारा 22 है और कोरल 21 है। लेकिन हम आपको दूसरे सॉफ्टवेयर में बताते हैं, जैसे कि मैंने वर्ड, वर्ड ओपन कर लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया और यहाँ से हम ओके करेंगे, और जैसे ही ओके करेंगे आपको ये वर्ड में जाके ओपन कर देगा। ये देखिए, ये आप वर्ड में आ गए और आप यहाँ पे जो भी डिज़ाइन क्रिएट करेंगे वो ऑटोमेटिक कोरलड्रॉ में चला जाएगा। तो यहाँ से हम इंसर्ट से कोई भी डिज़ाइन क्रिएट कर लेते हैं। सपोज कीजिए आपने ये ले लिया, ये डिज़ाइन हमने ले लिया बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारा वर्ड में है, और हम कोरल में जाते हैं, आप देख सकते हैं कोरल में ऑटोमेटिक ये डिज़ाइन आ गया है। आप यहाँ पे जो भी चेंजेस करेंगे, जैसे टेक्स्ट में आप यहाँ पे कुछ भी लिखते हैं, जैसे हमने यहाँ पे लिखा आ, कोरल, कोरल यहाँ पे लिख दिया, और फिर हम इस पे आते हैं, यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक आ गया। तो आप समझ गए होंगे कि ये लिंक का काम करता है। अगर आप किसी भी सॉफ्टवेयर में कोई भी डिज़ाइन क्रिएट करते हैं या कोई भी टेक्स्ट लिखते हैं तो ऑटोमेटिक वो कोरल में आ जाता है। तो इसका बेसिकली यही यूज़ है। एंड इसके सेकेंड ऑप्शन पे भी हम आ जाते हैं।
इंसर्ट में जाते हैं और ऑब्जेक्ट, क्या होता है कि कभी-कभी हमारा यहाँ पे फाइल शो नहीं होता है, हमारा सॉफ्टवेयर इलस्ट्रेटर, फोटोशॉप या वर्ड शो नहीं होता, तो आप यहाँ से क्रिएट पे करके उसे ब्राउज़ कर सकते हैं और शो करा सकते हैं। और दूसरा इसका क्या यूज़ है कि हम इसे किसी भी इमेज को लिंक कर सकते हैं। जैसे कोई भी इमेज हम यहाँ से अगर करेंगे तो उसका लिंक आएगा, वो पिक्चर शो नहीं होगा। सपोज़ कीजिए कि हमने यहाँ से ब्राउज़ किया और यहाँ से एक पिक्चर मैंने ओपन कर लिया एंड लिंक करते हैं यहाँ से, ओके। यहाँ पे देखिए ये पिक्चर है लेकिन यहाँ पे सिर्फ उसका लिंक आया, ये शो नहीं हो रहा। कैसे शो होगा? तो बस इस पे डबल क्लिक कीजिए, वो पिक्चर आपको ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। तो जैसे ही आपने उस पर डबल क्लिक किया ये पिक्चर आपका ऑटोमेटिक शो हो गया। तो ये लिंक बनाने के लिए यूज़ होता है। आप समझ गए होंगे कि हम ऑब्जेक्ट का क्या यूज़ करते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। So please subscribe my channel. Thank you for watching my video. See you on next video. Bye bye.